साथियों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि के कृष्णमूर्ति बनाम भारत सरकार मामले में 11 मई 2010 को एवं विकास किशन लाल गौली बनाम महाराष्ट्र सरकार मामले में 4 मार्च 2021 को सुप्रीम कोर्ट ने ट्रिपल टेस्ट फार्मूले के तहत ओबीसी आरक्षण लागू करने का आदेश दिया था। मगर उत्तर प्रदेश में जो नगर निकाय चुनाव होने वाले थे, उन नगर निकाय चुनावों के लिए ओबीसी आरक्षण घोषित करने में Uttar Pradesh की भाजपा सरकार द्वारा सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन का पालन नहीं किया गया और सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन का पालन किए बगैर ही निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण घोषित किया गया, जिसकी वजह से इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ खंडपीठ ने बगैर ओबीसी आरक्षण के ही नगर निकाय चुनाव कराने का आदेश दिया था। और इसके विरोध में सरकार ने जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अनुसार ओबीसी आरक्षण लागू नहीं किया, इसके विरोध में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग मोर्चा के द्वारा Nine January 2023 को Uttar Pradesh Bandh का ऐलान किया गया है। कल माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के द्वारा जो बगैर ओबीसी आरक्षण के ही निकाय चुनाव कराने का आदेश दिया गया था, उस पर स्टे दे दिया गया है। और साथ ही साथ राज्य सरकार ने जो आयोग बनाया है और उस आयोग को छह महीने का समय राज्य सरकार ने दिया हुआ है, तो सुप्रीम कोर्ट ने आयोग को तीन महीने के अंदर अपनी रिपोर्ट देने का और इकतीस मार्च तक रिपोर्ट देने का भी आदेश दिया हुआ है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जिस प्रकार का रवैया ओबीसी आरक्षण को लेकर अपनाया गया और इसके पहले भी ओबीसी आरक्षण को लेकर के तमाम प्रकार की भर्तियों में जिस प्रकार का रवैया उत्तर प्रदेश की भाजपा सरकार का रहा है, उससे ये बात प्रमाणित होती है, ये बात साफ होती है कि आरक्षण को लेकर जो भाजपा की मंशा है वो ठीक नहीं है। और लगातार चाहे वो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का मामला हो या तमाम प्रकार की नियुक्तियां जो हुई हैं उत्तर प्रदेश में जब से भाजपा की सरकार बनी है, उसमें आरक्षण का मामला रहा हो, तो लगातार ओबीसी एससी एसटी के अधिकारों के साथ में छेड़खानी हुई है और उनके अधिकारों का हनन किया गया है। और इसी प्रकार का ये मामला पंचायत चुनाव में भी ओबीसी के आरक्षण के साथ धोखेबाजी करने की नीयत का है। इसलिए जो सरकार की आरक्षण विरोधी मंशा है उसको ध्यान में रखते हुए अभी जो आयोग बनाया गया है सरकार के द्वारा, उसके माध्यम से भी ओबीसी के साथ में न्याय हो, इसके लिए भी ओबीसी के लोगों को और समाज को सतर्क रहने की जरूरत है।
चूंकि सरकार सुप्रीम कोर्ट में गई है और सरकार ने कहा कि हमने आयोग बनाया है और तीन महीने का समय सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को दिया हुआ है, लेकिन आने वाले समय में सरकार ऐसा भी कर सकती है कि तीन महीने का का समय पर्याप्त नहीं है, हमें थोड़ा और समय दिया जाए। और फिर बाद में इस मामले को कि 2024 का इलेक्शन आ गया और इलेक्शन को ध्यान में रखते हुए अभी हम नगर निकाय चुनाव नहीं करा सकते और ये इसको लिंगर ऑन करने का मामला भी हो सकता है। तो इसलिए जो तमाम प्रकार की गलत नीतियां उत्तर प्रदेश सरकार की है ओबीसी को लेकर, एससी एसटी को लेकर और ख़ास तौर से आरक्षण को लेकर, वो तमाम प्रकार की गलत नीतियों के खिलाफ में और उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन नहीं किया गया और इसकी वजह से जो ओबीसी का अधिकार संकट में आया, जो ओबीसी का आरक्षण संकट में आया हुआ है, इसके विरोध में हम लोग जो 9 जनवरी 2023 को Uttar Pradesh Bandh का ऐलान किए हैं, वो ऐलान यथावत है। और इसलिए पूरे उत्तर प्रदेश में जो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग मोर्चा के कार्यकर्ता हैं, पदाधिकारी हैं, शुभचिंतक हैं, उनको भी हम आह्वान करना चाहते हैं और तमाम जो एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी के जो तमाम सामाजिक संगठन चलाने वाले लोग हैं, तमाम राजनीतिक संगठन चलाने वाले लोग हैं, उनको भी आह्वान करना चाहते हैं। और इसके साथ ही साथ तमाम उन सभी साथियों को जो इसमें विश्वास रखते हैं कि इस देश में सभी के साथ में न्याय होना चाहिए, सबको सबका हक मिलना चाहिए, उन सभी लोगों से हम अपील करना चाहते हैं कि जो ये Uttar Pradesh Bandh है, इस बंद में पूरी ताकत के साथ शामिल हों और पूरी ताकत से इसकी तैयारी करें और 9 जनवरी 2023 के बंद को ऐतिहासिक बंद बनाएं और इसको पूरी तरीके से कामयाब करें, ताकि इस देश में जो हमारे हक अधिकार है उनकी रक्षा किया जा सके, संविधान और लोकतंत्र की रक्षा किया जा सके। बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।